नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Rashtriya Swayamsevak Sangh के सर संचालक Mohan Bhagwat का अखंड भारत को लेकर एक ऐसा बयान सामने आया है जिसके बाद देश में सियासी भूचाल आ गया है। जी हां, Mohan Bhagwat ने ये कहा है कि 15 साल में एक बार फिर देश अखंड भारत बनेगा और जो इसके रास्ते में आएगा वो मिट जाएगा। ये बड़ा बयान Mohan Bhagwat की ओर से दिया गया है। RSS प्रमुख Mohan Bhagwat ने हरिद्वार में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए ये कहा कि Sanatan Dharma ही हिंदू राष्ट्र है। 15 साल में भारत फिर से अखंड भारत बनेगा और ये सब हम अपनी आंखों से देखेंगे। ये बड़ा दावा Mohan Bhagwat की ओर से किया गया है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि वैसे तो संतों और ज्योतिष के मुताबिक 20 से 25 साल में भारत फिर से अखंड भारत होगा ही, लेकिन अगर हम सब मिलकर इस कार्य की गति बढ़ाएंगे तो 10 से महज 15 साल में हम देश को एक बार फिर अखंड भारत बनाने में कामयाब हो जाएंगे। यानी जिस तरीके से भारत के टुकड़े टुकड़े होते गए, लेकिन एक बार फिर भारत को एक सूत्र में पिरोने की जो तैयारी कहीं ना कहीं की जा रही है, उस पर Mohan Bhagwat का ये बड़ा बयान सामने आया है। अगर अखंड भारत की हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि किस तरीके से भारत के टुकड़े हुए हैं वक्त वक्त के साथ, और उसमें बांग्लादेश, तिब्बत, म्यांमार, नेपाल, भूटान, श्रीलंका जैसे ये तमाम देश हैं, पाकिस्तान उसमें शामिल है, जो कहीं ना कहीं भारत से अलग हो गया और आज हिंदुस्तान हम कह सकते हैं, लेकिन उस हिंदुस्तान में आर्यव्रत नहीं है, उसमें हिंदुस्तान में जम्बूद्वीप नहीं है। तो एक बार फिर से अखंड भारत का जो सपना जो RSS प्रमुख Mohan Bhagwat की ओर से ये कहा गया है कि 15 साल में अखंड भारत फिर से होगा, देश फिर से अखंड भारत बनेगा। इस पर हालांकि सियासत भी बेहद गरमाई हुई है। Congress पार्टी को RSS प्रमुख Mohan Bhagwat का ये बयान पसंद नहीं आया, उनकी तरफ से राजनीति करने की कोशिश की गई। आपको बता दें, Congress पार्टी जो लगातार भारत विरोधी गतिविधियों का समर्थन करती रही है, जो कहीं ना कहीं भारत को बांटने की कोशिश यूपीए शासनकाल में हुई है और किस तरीके से भारत में चीन की एंट्री यूपीए के शासनकाल में हुई, किस तरीके से भारत की जमीन को चीन को सौंपने की तैयारी यूपीए शासनकाल में हुई, ये तमाम चीजें हम देख चुके हैं। किस तरीके से पाकिस्तान की हर एक गतिविधि का समर्थन जो है वो देश विरोधी गतिविधि का समर्थन Congress पार्टी के द्वारा किया जाता है, ये भी हम देख चुके हैं। तो कुल मिलाकर Congress पार्टी जो कहीं ना कहीं देश के बंटवारे की जिम्मेदार भी है। अब Congress पार्टी का इस पूरे मामले पर बयान सामने आया है और Congress पार्टी की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने ये कहा है कि Mohan Bhagwat जी कौन हैं, ये मैं पूछना चाहती हूँ। क्या वो प्रधानमंत्री हैं, गृहमंत्री हैं, जज हैं, वो कौन हैं इन बातों को कहने वाले कि 15 साल में भारत फिर अखंड भारत बनेगा? ये सवाल उनकी तरफ से किया गया है। इतना ही नहीं, Congress पार्टी की प्रवक्ता ने केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि उनकी बातों का जवाब चुनी हुई सरकार को देना चाहिए। संविधान की शपथ सरकार ने ली है और इतना ही नहीं, भीमराव अंबेडकर के संविधान की बात करते हुए उन्होंने कहा कि बाबा के संविधान की हत्या करते हैं कि लोग उनकी प्रतिमा पर लेकिन पुष्प चढ़ाते हैं। इस तरीके से Modi सरकार को भी घेरने की कोशिश की गई। सुप्रिया श्रीनेत ने Mohan Bhagwat से साथ ही सवाल किया है कि चीन हमारे घर में घुसकर बैठा है, पीएम उनका नाम नहीं लेते और क्या आप उनका नाम लेंगे? चीन को बाहर निकालने के लिए आप क्या करेंगे? ये सवाल जो है एक इंटरव्यू के दौरान जब Mohan Bhagwat के इस पूरे बयान को लेकर, इस बड़े दावे को लेकर किए गए, तो इस तरीके से Congress पार्टी की प्रवक्ता बौखला गई। और इससे पहले हमने ये भी देखा कि किस तरीके से Shiv Sena के सांसद Sanjay Raut की बौखलाहट भी साफ तौर पर देखने को मिली। हालांकि Mohan Bhagwat के इस पूरे बयान को लेकर Sanjay Raut ने यह कहा कि 15 साल नहीं, 15 दिन में अखंड भारत को बनाकर दिखाइए। और उन्होंने कहा कि वीर सावरकर और बाला साहेब ठाकरे का भी ये सपना था, इसे पूरा करके दिखाइए। इस तरीके से आ, उन्होंने प्रतिक्रिया दी है। Sanjay Raut की ओर से कहा गया है कि आप अखंड भारत बना लीजिए, लेकिन 15 साल का नहीं, 15 दिन का वादा कीजिए और अखंड हिंदुस्तान बनाइए। अखंड हिंदुस्तान का सपना कौन नहीं देखता है? वीर सावरकर और बाला साहेब ठाकरे का ये सपना था, तो सबसे पहले आप वीर सावरकर को भारत रत्न दीजिए, ये Sanjay Raut की ओर से कहा गया है। तो कुल मिलाकर एक बार फिर से अखंड भारत को लेकर अब सियासत देश में तेज हो गई है। दरअसल आज इसलिए अखंड भारत बोलना पड़ रहा है क्योंकि सब कुछ खंड खंड हो चला है। जम्बू द्वीप से छोटा है भारतवर्ष और भारतवर्ष में ही आर्यवर्त था। आज ना जम्बू द्वीप है, ना भारतवर्ष है और ना आर्यवर्त है, आज सिर्फ हिंदुस्तान है। और सच कहें तो ये भी नहीं है क्योंकि भारत के जिस तरीके से टुकड़े वक्त वक्त के साथ हुए हैं, जिस तरीके से अफगानिस्तान, सिंध, पाकिस्तान, इसके अलावा पंजाब और मुल्तान को जिस तरीके से भारत से अलग करने की कोशिश पंजाब को अभी भी जारी है। और इतना ही नहीं, बलूचिस्तान, इसके अलावा नेपाल से लेकर श्रीलंका और बांग्लादेश, तिब्बत, भूटान और इसके अलावा म्यांमार, ये तमाम ऐसे देश हैं जो भारत से अलग हो गए हैं। तो अगर अखंड भारत की हम बात करते हैं तो ये जानना भी बेहद जरूरी है कि आखिर कब भारत टुकड़ों टुकड़ों में बटा है, अफगानिस्तान से लेकर किस तरीके से तिब्बत और यहाँ तक कि बर्मा यानी म्यांमार और पाकिस्तान जो है वो कहीं ना कहीं इसमें भारत विभाजित हुआ है। अफगानिस्तान जो कि अठारह सौ छिहत्तर में भारत से अलग हो गया। इसके अलावा पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस पे जब बंटवारा हुआ। इसके अलावा तिब्बत उन्नीस सौ चौदह में, भूटान, बांग्लादेश उन्नीस सौ सैंतालीस में, इसके अलावा म्यांमार उन्नीस सौ सैंतीस में और इसके अलावा चीन का कब्जा भी उन्नीस सौ बासठ में कुछ भारत के हिस्से पर हुआ है, उसे अक्साई चीन कहते हैं। और कहीं ना कहीं पाक अधिकृत कश्मीर को लेकर अभी भी जंग जारी है। लगातार Modi सरकार इस दिशा में कार्य कर रही है कि किसी भी तरीके से जो पाक अधिकृत कश्मीर है, जो पाकिस्तान ने जिस कश्मीर पर कब्जा किया हुआ है, जो कि भारत का अभिन्न अंग है जाहिर तौर पर, और अवैध कब्जा उस पर पाकिस्तान का है, उसे किस तरीके से हिंदुस्तान में शामिल किया जाए, इसको लेकर लगातार कोशिशें तेज हैं। तो हिंदुस्तान को जो बांटने की कोशिश हुई है, जिस तरीके से ये विभाजन हुआ है, जाहिर तौर पर इसे एक बार फिर से एकजुट करने की कोशिश है। चाहे फिर बात श्रीलंका की की जाए, थाईलैंड, सिंगापुर, ऐसे तमाम देश हैं जो कहीं ना कहीं भारत से अलग हुए हैं, जो हिंदुस्तान से अलग हुए हैं। और इसी अखंड भारत की बात अब RSS प्रमुख Mohan Bhagwat की ओर से की गई है। आपको बता दें, RSS प्रमुख Mohan Bhagwat हरिद्वार में दरअसल श्री कृष्ण निवास पूर्णानंद आश्रम में पहुंचे थे और वहां एक कार्यक्रम में वो पहुंचे थे। इस मौके पर उनकी तरफ से ये कहा गया कि भारत लगातार प्रगति के पथ पर आगे बढ़ रहा है, इसके रास्ते में जो आएगा वो मिट जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि हम अहिंसा की बात करेंगे, पर यह बात हाथों में डंडा लेकर कहेंगे, हमारे मन में कोई द्वेष शत्रुता भाव नहीं है, लेकिन दुनिया शक्ति को ही मानती है, तो हम क्या करें कि उनकी तरफ से कहा गया है। Bhagwat ने यह भी कहा है कि जो तथाकथित लोग Sanatan Dharma का विरोध करते हैं उनका भी उसमें सहयोग है, अगर वह विरोध ना करते तो हिंदू जागता नहीं। इस मौके पर तमाम लोग मौजूद रहे, लेकिन साफ तौर पर उन तमाम लोगों पर भी निशाना उनकी तरफ से साधा गया जो लोग Sanatan Dharma का विरोध करते हैं, जो साफ तौर पर अखंड भारत को लेकर भी इस तरीके की बौखलाहट रखते हैं। अगर अखंड भारत की बात RSS की ओर से की जा रही है, अगर वो ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से हिंदुस्तान का बंटवारा हुआ, लेकिन एक बार फिर से उस हिंदुस्तान को एकजुट करने की कोशिश की जा रही है, चाहे फिर बात POK की हो या जम्मू कश्मीर की हो, इस पर लगातार Modi सरकार कार्य कर रही है कि जिस तरीके से गिद्ध की तरह पाकिस्तान और चीन, पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर और जम्मू कश्मीर पर नजरें कड़ाई बैठा रहा है, उसे किसी तरीके से भारत में पूरी तरीके से शामिल पाक अधिकृत कश्मीर को किया जाए, तो इसको लेकर कोशिशें तेज हैं। लेकिन फिलहाल RSS प्रमुख Mohan Bhagwat का ये बयान कई दलों को राज नहीं आ रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।